हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है RealQuickAnalysis chanel पर। तो चलिए जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के रोचक एनालिसिस की। आज के वीडियो पार्टनर हैं जनप्रीत मक्कड़ जी। इस स्पॉन्सरशिप के लिए आपको धन्यवाद। जैसा कि हम सभी को जानकारी है कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री आगामी गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में भाग लेने जा रहे हैं और इस बात की संभावना प्रबल है कि इस यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच free and fair trade deal final हो जाएगी। लेकिन जैसा कि हम सभी ने पहले भी अमेरिका के केस में देखा है, ऐसी डील जब तक हो ना जाए तब तक उनके लिए खुशी मनाने का कोई मतलब नहीं है। जबकि हम दोनों देशों के बीच फ्री ट्रेड डील के होने का इंतजार कर रहे हैं, इसी बैकग्राउंड में जमीनी फैक्ट यह है कि यूरोपियन यूनियन से ब्रिटेन के निकल जाने के बाद अगले कुछ ही दिनों के भीतर दोनों के बीच ट्रेड निगोशिएशन को खत्म होना है और ब्रिटेन की संसद से पारित होने के बाद नए साल से ब्रिटेन यूके ग्लोबल टैरिफ लगाने वाला है। अब सवाल उठता है कि ब्रिटेन में हो रहे इस परिवर्तन से हमें क्या लाभ हो सकता है। तो दोस्तों, दरअसल बात यह है कि इन नए टैरिफ के अनुसार करीब 900 आइटम्स ऐसे हैं जिनका ब्रिटेन में ड्यूटी फ्री इंपोर्ट अलाउ होने वाला है और 900 आइटम की इस लिस्ट में करीब 500 ऐसे आइटम्स हैं जिन्हें भारत ब्रिटेन को एक्सपोर्ट करता है। कहने का मतलब है कि इन 500 आइटम को एक्सपोर्ट करने की क्षमता हमारे पास है। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि हर साल ब्रिटेन करीब 32 बिलियन डॉलर का खर्चा करके यह आइटम इंपोर्ट करता है। मतलब ब्रिटेन ईयू के अंदर हो या बाहर हो, उसे यह 500 आइटम्स इंपोर्ट तो करने पड़ेंगे और उसके लिए वह 32 बिलियन डॉलर भी खर्च करेगा ही। अब मुद्दे की बात यह है कि मुंबई वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की रिपोर्ट के मुताबिक मार्केट डिमांड तो है 32 बिलियन डॉलर की, जिसमें से महज 547 मिलियन डॉलर का माल ही भारत एक्सपोर्ट कर रहा है। मतलब मोटे तौर पर एक बहुत बड़ी डिमांड है जिसकी बहुत ही कम सप्लाई अभी भारत से होती है। लेकिन अब यदि इंपोर्ट ड्यूटी हट जाती है तो स्वाभाविक है ब्रिटेन में प्रतिस्पर्धा कर पाने में Indian माल को आसानी होगी और हम अपना एक्सपोर्ट बढ़ा पाएंगे। मतलब चादर बहुत लंबी है, हमें बस अब यह देखना है कि हमारे पांव कितने लंबे हैं। बेहद सरल शब्दों में भारत से ब्रिटेन को होने वाले एक्सपोर्ट में कई गुना बढ़ोतरी होने की संभावना अब बहुत अधिक बढ़ गई है। यहाँ तक कि ब्रिटेन के मंत्री के अनुसार अभी भारतीय माल पर लगने वाले यूरोपियन टैरिफ की तुलना में यह नए यूके ग्लोबल टैरिफ भारत के लिए दुगने लाभकारी होंगे। लेकिन हमें ध्यान रखना होगा कि इन जीरो टैरिफ का लाभ भारत को तब तक मिलेगा जब तक भारत और ब्रिटेन के बीच फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं है।
वैसे भी भारत को अपना एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए ब्रिटेन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना चाहता है, ताकि ब्रिटेन से आने वाले माल पर भारत कम से कम ड्यूटी लगाए। इसलिए हमें पूरा विश्वास है कि मोदी सरकार इस एग्रीमेंट पर साइन करते हुए निश्चित करेगी कि यह trade deal free and fair दोनों हो। मतलब यूके ग्लोबल टैरिफ के अंतर्गत भारत के लिए खुलने वाला 32 बिलियन डॉलर का बाजार हमारे लिए बराबर खुला ही रहना चाहिए। वैसे भी यह कॉमन सेंस है, आप ही बताएं, भारत एग्रीमेंट करेगा ही क्यों यदि एग्रीमेंट की तुलना में एग्रीमेंट के ना होने से हमें ज्यादा लाभ हो। पॉइंट सिंपल है, दोनों देशों के बीच एग्रीमेंट ऐसा होना चाहिए जिससे दोनों को इक्वल बेनिफिट मिले। और जैसा कि साफ दिखाई दे रहा है, यूके ग्लोबल टैरिफ के जरिए ब्रिटेन भारत को दिखाने की कोशिश कर रहा है कि वह भारत के लिए कितने बड़े अवसर के द्वार खोल रहा है। अभी हाल के व्यापारिक आंकड़ों पर यदि हम नजर डालें तो ब्रिटेन के साथ 14 से 16 बिलियन डॉलर का व्यापार करने से भारत को हर साल करीब 2 बिलियन डॉलर का लाभ होता है। मतलब यह ट्रेड रिलेशनशिप हमारे लिए मुनाफे का सौदा है। इसके सामने जरा देखिए कि अभी हम दोनों देश ट्रेड कर रहे हैं टोटल 16 बिलियन डॉलर का, और नए प्रस्तावित टैरिफ से अकेले भारत को डबल यानी कि 32 बिलियन डॉलर का मौका मिल रहा है। दोस्तों, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, इसलिए ईयू से ब्रिटेन के बाहर निकल जाने पर भारत को लाभ हो सकता है। यह बात तो लंबे समय से प्रकट की जा रही थी, लेकिन अब ऐसा होता हुआ दिख भी रहा है और यह एक संतोषप्रद सिचुएशन है। अंत में इस वीडियो के स्पॉन्सर जनप्रीत मक्कड़ जी को धन्यवाद देते हुए हम यह वीडियो समाप्त करते हैं।
सो फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारा आज का एनालिसिस पसंद आया हो। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अब आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thank you for watching this video friends.